Congress की sonia gandhi ने साफ तौर से एक पत्र लिखा है और वो इमोशनल पत्र रायबरेली की जनता के लिए। राज्यसभा का नॉमिनेशन उन्होंने किया है राजस्थान से, उसके बाद अब जहां से वो सांसद थी वहां के लोगों को पत्र लिखा है और सपोर्ट की भी बात कही है। ऐसे में साफ तौर से अब माना जा रहा है कि वहां पर सांसदी का जो अब इस बार का इलेक्शन होगा वहां पर sonia gandhi नहीं रहेंगे। लेकिन उन्होंने अपने पत्र में ये भी लिखा है कि जो भी परिवार के लोग रहेंगे या कोई भी, उनको एक सपोर्ट की जरूरत होगी, वो रायबरेली की जनता से चाहती है। अब ऐसे में वहीं से bjp के मंत्री रायबरेली के दिनेश प्रताप जी हमारे साथ मौजूद हैं, क्या कहना है उनसे पूछते हैं। दिनेश जी, एक पत्र पूरी तरीके से इमोशनल आया है राज्यसभा नॉमिनेशन के बाद में, क्या कहेंगे इसको लेकर? वहां की रही भी हैं, वो तो एक एमपी हैं वहां की, और इस पत्र के बाद।
देखिए, इंदिरा गांधी के बाद ये गांधी परिवार अपनी पीढ़ियों की कमाई खाने पर ही भरोसा करता है। वो देश की जनता की सेवा करके, सम्मान दे करके सम्मान पाने की ख्वाहिश नहीं रखता है। इसी कारण sonia gandhi ने माना कि अब पीढ़ियों की कमाई रायबरेली में नहीं चलने वाली। रायबरेली की लोकसभा का 2024 का चुनाव मोदी जी की सेवाओं के सामने sonia gandhi को महसूस हो रहा था मैं हर हालत में हार जाऊंगी, इसलिए उन्होंने रायबरेली छोड़ करके, उत्तर प्रदेश छोड़ करके राजस्थान से राज, राज्यसभा जाना उचित महसूस किया। बड़े दुख के साथ अवगत कराना चाहता हूं कि sonia gandhi ने जनहित में अथवा देश हित में अगर रायबरेली छोड़ा होता, उत्तर प्रदेश छोड़ा होता तो कोई दुख न होता। जिस इशू के लिए उन्होंने रायबरेली और उत्तर प्रदेश छोड़ा है, इतनी बड़ी पार्टी, इतनी बड़ी पार्टी के इतनी बड़ी नेता होने के बावजूद इतनी छोटी सोच के साथ रायबरेली छोड़ेंगी, ये हम लोगों को भरोसा नहीं था कि केवल 10 जनपद बचाने के लिए, अपना घर बचाने के लिए रायबरेली छोड़ देंगी, जहां के लोगों ने पांच-पांच बार उनको लोकसभा का चुनाव जिताया। और मैं समझता हूं ये ऐतिहासिक, आ, उन लोगों के इतिहास में दर्ज है कि सबने बारी-बारी से धोखा दिया है। rahul gandhi जी ने अमेठी को धोखा दिया, जबकि rahul gandhi को अमेठी के लोगों ने सांसद बनाया, rahul gandhi के पिताजी को अमेठी के सांसद, अमेठी का सांसद बनाया, rahul gandhi की माताजी को अमेठी के लोगों ने सांसद बनाया, rahul gandhi के चाचा को अमेठी के लोगों ने सांसद बनाया, और एक बार हार गए तो फिर अमेठी के लोगों पर भरोसा करते क्यों भाग गए? और अगर भाग गए, छोड़ के भाग गए, वायनाड चले गए तो धोखा दिया उन्होंने। अमेठी को rahul gandhi ने धोखा दिया, इंदिरा गांधी ने भी रायबरेली को धोखा दिया, इंदिरा गांधी को सांसद बनाया गया, फिरोज गांधी को सांसद बनाया गया और तमाम लोगों को सांसद बनाया गया। और एक बार इंदिरा गांधी हार गई तो पलायन करके मेढक चली गई तेलंगाना में। और उसी तरह आज sonia gandhi बिना हारे ही हार मान करके, एडवांस हार मान करके वो रायबरेली छोड़ करके राजस्थान चली गई। तो जिसका इतिहास ही धोखे का है, मैं समझता हूं उनको धोखा ही देना था। और मुझे तो गर्व है उस व्यक्ति पर, इस देश के यशस्वी राष्ट्रपति अब्दुल कलाम साहब का, जिन्होंने 2004 के चुनाव के बाद कांग्रेस पार्टी को बहुमत होने के बावजूद sonia gandhi को इस देश के प्रधानमंत्री पद की शपथ नहीं दिलाई और कहा कि मैं विदेशी मूल की महिला को भारत का प्रधानमंत्री पद की शपथ नहीं दिलाऊंगा। उनको उम्मीद थी कि sonia gandhi देश के हित में नहीं हो सकती हैं, क्योंकि वो ना नेहरू हैं ना वो gandhi हैं, वो अंटोनिया माइनो हैं, इसलिए कभी भी देश को धोखा दे सकती हैं। तो निसंदेह।
लेकिन मंत्री उन्होंने एक पत्र ये भी लिखा है कि जो अब उनके परिवार के लोग होंगे या उनसे जुड़े लोग, उनका रायबरेली ध्यान रखिए, यानी उस जनता से एक, एक अपील भी की, एक इमोशनल अपील भी की है। तो माना जा रहा है कि वहां पर कोई उनका ही कैंडिडेट खड़ा होगा उनके साथ में या उनका कोई खास।
अब sonia gandhi प्रियंका गांधी को राजस्थान से आशीर्वाद देंगी कि वो रायबरेली की सांसद हो जाएं, आपका यही कहना है? मैं कहना चाहता हूं, जब sonia gandhi रायबरेली की सांसद थीं तो प्रियंका गांधी कुछ नहीं कर पाई। 2022 के चुनाव में सांसद sonia gandhi भी थी और sonia gandhi की बिटिया, sonia gandhi की गारंटर प्रियंका गांधी भी रायबरेली की गलियों में विधानसभा के प्रत्याशियों को जिताने के लिए पूरी लोकसभा में दौरा किया और 2022 के चुनाव में कांग्रेस के सभी प्रत्याशी हारे। sonia gandhi के रहते हुए प्रियंका गांधी न एक ब्लॉक प्रमुख बना पाई, न एक विधायक बना पाई, न एक प्रधान बना पाई। हर जगह प्रियंका गांधी हारी हैं। तो मैं नहीं समझता कि sonia gandhi अगर राजस्थान से आशीर्वाद देंगी तो प्रियंका गांधी सांसद हो जाएंगी। प्रियंका गांधी ग्लैमर से सांसद नहीं हो सकती। कोई भी व्यक्ति अब ग्लैमर और रसूख से सांसद नहीं हो सकता। उसको इस प्रतिस्पर्धा के युग में सेवा करना पड़ेगा, सम्मान देना पड़ेगा। और मोदी जी के इस युग में मोदी जी हर किसी व्यक्ति की सेवा कर रहे हैं, सम्मान दे रहे हैं। उनको कंपटीशन, प्रतिस्पर्धा मोदी जी से करना होगा और मोदी जी की सेवा के सामने आज की तारीख में प्रियंका गांधी के ग्लैमर का कोई महत्व नहीं है।
लेकिन मंत्री जी, रायबरेली की जो सीट है वो इंडिया अलायंस के लिए एक हॉट, अ, बनी हुई है इस समय, क्योंकि दोनों ही समाजवादी पार्टी हो या कांग्रेस, उस सीट के लिए कहीं ना कहीं अपनी अपनी बाजी खेल रहे हैं। अब वहां पर rahul gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा भी पहुंच रही है, वहां रैली भी हो, तो माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस उसे छोड़ने के मूड में नहीं है ऐसे हालात में। और एक तरफ लेटर, ये पत्र और फिर इमोशनल अपील, क्या कहेंगे?
देखिए, sonia gandhi की इमोशनल अपील का रायबरेली में कोई मतलब नहीं है। कितना भी प्रयास करें, रायबरेली की जनता इस बात को भली भांति जानती है कि उन्होंने 10 साल से रायबरेली के लोगों को धोखा दिया, वोट लिया, सर्टिफिकेट लेने नहीं आई, कोरोना जैसी विभीषिका में भी किसी का हालचाल लेने नहीं आई। तो जनता जिसको वोट देती है उम्मीद करती है कि हमारे सुख दुख में हमारे जिसको हम प्रतिनिधि बना रहे हैं वो हमारे सुख दुख में शामिल होगा। तो sonia gandhi ना प्रियंका gandhi कोई नहीं आई, तो उनकी इमोशनल का कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। रही बात rahul gandhi की न्याय यात्रा का, तो मैं समझता हूं rahul gandhi ने ना अमेठी के साथ न्याय किया है और ना उनकी माताजी ने रायबरेली के साथ न्याय किया है। जो अमेठी रायबरेली के साथ न्याय नहीं कर सका वो देश के लोगों को कैसे भरोसा दिलाएगा कि मैं देश को न्याय दिलाऊंगा। मैं समझता हूं मोदी जी के सामने सबको न्याय मिल रहा है, सबको सम्मान मिल रहा है, सबका साथ है, सबका विकास है। इसलिए रायबरेली अमेठी में सब कमल खिलेगा। उत्तर प्रदेश की 80 के 80 सीटें आने वाले 2024 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की झोली में जनता डालेगी।
इस बार भाजपा से क्या मान के चले, कौन रहेगा वहां का रिप्रेजेंटेटिव?
भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व तो जिसको भी रायबरेली में टिकट देगा वो जीत करके दिल्ली पहुंचेगा और देश के प्रधानमंत्री जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाएगा।
तो साफ तौर से Congress की sonia gandhi के बारे में मानना है कि वो उन्होंने जनता को धोखा दिया है और यही नहीं, उनके पूरे परिवार ने अमेठी और रायबरेली की जनता को धोखा दिया और ऐसे में मैदान छोड़कर राजस्थान चले जाना, जनता इसका जवाब 2024 में देगी, जब वहां से BJP अपना कैंडिडेट जीत के प्रधानमंत्री मोदी को फिर एक बार देश की कमान देगा। लखनऊ से कैमरा पर्सन संदीप दुबे के साथ आशीष श्रीवास्तव, आज तक।